मेरा नाम प्रभाकर वर्मा है। मैं श्रावस्ती ज़िले से बिलोंग करता हूँ, जो कि उत्तर प्रदेश में है। और मैंने स्कूलिंग अपने श्रावस्ती डिस्ट्रिक्ट से ही की है। उसके बाद मैंने ग्रेजुएशन आईआईटी दिल्ली से किया Electrical Engineering में। और उसके बाद मैंने मेरा कैंपस प्लेसमेंट के थ्रू मुझे सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग पोस्ट पे काम करने का मौका मिला। मैंने पहले एच टी मीडिया लिमिटेड और उसके बाद मैंने भारतीय एयरटेल लिमिटेड में काम किया दो साल तक। और उसके बाद मैंने मन बनाया कि एक बार इंजीनियरिंग सर्विसेज में अपना करियर बनाया जाए और इंजीनियरिंग सर्विसेज के मैंने प्रिपरेशन स्टार्ट कर दी। मैं जॉब के टाइम भी अटेम्प्ट दे रहा था बट उतना सीरियस नहीं था। मैंने तैयारी शुरू कर रखी थी लेकिन उतना सीरियस नहीं था, इसलिए मेरा दो बार प्रीलिम्स ही क्लियर नहीं हुआ। और 2021 में मैं इंटरव्यू स्टेज तक पहुंचा था इंजीनियरिंग सर्विसेज में, और बट इंटरव्यू में फाइनल लिस्ट में नाम नहीं आ पाया था। उसके बाद 2022 में इस साल मेरी ऑल इंडिया रैंक फोर है इलेक्ट्रिकल ब्रांच में।
Congratulations, Prabhakar Verma on securing All India Rank 4 in ESE 2022 from Electrical Engineering branch.
Thank you sir, thank you.
Tell us about the moment when you got to know about the result.
पहले जब मैंने अपने फ्रेंड से सुना, मैं उसमें घर पे बात कर रहा था और उसके बाद जब फ्रेंड ने बताया मुझे कि ऑल इंडिया रैंक फोर आई है मेरी, तो मुझे तो पहले रियलाइज़ नहीं हुआ। मैंने सोचा कि घर पे या किसी फ्रेंड को बताने से पहले मैं खुद एक बार सुनिश्चित कर लूँ इसको। तो मैंने upsc की वेबसाइट से रिजल्ट डाउनलोड किया और पीडीएफ में जब अपना नाम पाया तो कुछ मोमेंट के लिए तो मैं फ्रीज़ हो गया। और उसके बाद मैंने सोचा कि सबसे पहले किसको बताया जाए, क्योंकि जब आप एक जर्नी स्टार्ट करते हैं तो उसमें बहुत सारे लोग होते हैं जो आपकी मदद करते हैं। उसमें पेरेंट्स भी होते हैं, उसमें फ्रेंड्स भी होते हैं, उसमें कुछ आपके जो गाइड होते हैं जो बहुत समय से आपकी मदद कर रहे होते हैं। तो उसमें से आपको चूज़ करना उस समय बहुत मुश्किल हो जाता है कि आप किसको बताएं, किस सबसे पहले किसको बताएं, वो क्वेश्चन आपके दिमाग में आता है। तो मैंने अपने गाइड जो कि ज्ञान प्रकाश जी हैं, और मैंने उन ज्ञान प्रकाश सर को पहले बताया, उसके बाद मैंने पेरेंट्स को बताया और उसके बाद मैं सोचने लगा कि फोर्थ रैंक कैसे आ गई, क्योंकि सबको थोड़ा सा मत, अगर आप पॉजिटिविटी देखें तो आपको पता होता है कि रिजल्ट आ जाएगा या अच्छा आ जाएगा, या हो सकता है आपको लग रहा हो नहीं भी आएगा, लेकिन सिंगल डिजिट रैंक या फोर्थ रैंक के बारे में सोचना बहुत मुश्किल होता है। पहले हमें नहीं पता होता एक्चुअली कि फोर्थ आ जाएगी। तो मैं कम्प्लीटली शॉक था न्यूज़ सुन के।
Why did you choose to write engineering service exam at first place?
Sir, basically मैंने स्टार्ट इंजीनियरिंग जो कैंपस प्लेसमेंट के थ्रू जो मैंने जॉब स्टार्ट किया था उसका बहुत सारे रीजंस थे, लेकिन उसमें एक रीज़न था फाइनेंशियल स्टेबिलिटी, क्योंकि मैं अगर कॉलेज के साथ ही आप जैसे इस एग्ज़ाम की अनप्रेडिक्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा है, इसमें करीब एक लाख स्टूडेंट से ऊपर या उससे ऊपर सीरियस कैंडिडेट होते हैं जो इसमें अप्लाई करते हैं या एग्ज़ाम देते हैं।
और उसमें सिलेक्शन जैसे अभी 21 का ही हुआ है टोटल, तो इसकी प्रेडिक्ट, प्रेडिक्टेबिलिटी बहुत कम थी। तो मैंने सोचा कि एक बार स्टेबिलिटी ले लिया जाए, और क्योंकि मैं आईआईटी दिल्ली से बीटेक किया तो वहाँ पे कैंपस प्लेसमेंट के थ्रू प्लेस्ड होना बहुत ईजी होता है, तो वहाँ से मैंने प्लेसमेंट लिया। उसके बाद जब मैं जॉब कर रहा था वहाँ पे अच्छी सैलरी भी मिल रही थी और मैं खुश भी था जॉब से। और उसके बाद मैंने सोचा कि आगे क्या किया जाए, क्या हम इसी में करियर अपना बनाते रहेंगे या फिर कुछ आगे करेंगे। तो जब मैं सोचता था पहले कि गवर्नमेंट की ये पॉलिसी अच्छी है या ये पॉलिसी ख़राब है, ऐसा हम डिस्कशन ऑफिस में करते रहते थे। तो उस टाइम पे rather than keep on discussing, मैंने सोचा कि एक बार ट्राई किया जाए कि ऐसी जगह पे पहुंचा जाए जहां पे हम खुद पॉलिसी बना सकें। और uh, मैंने जब uh, बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज़ तलाश किया तो उसमें से एक ये आया कि इंजीनियरिंग सर्विसेज का एग्ज़ाम दिया जाए, जिससे एक टाइम पे पॉलिसी मेकर्स बनने का मौका मिलेगा।
Since you already had a lucrative private sector job, why did you choose to write engineering services?
Sir, मेरे अकॉर्डिंग आपको या जो भी एस्पिरेंट्स हैं उनको जॉब के पीछे नहीं भागना चाहिए। जैसे कि हमारी मेंटालिटी होती है कि हम कोई भी जॉब मिलेगा और हम कर लेंगे, तो वो चीज़ें लॉन्ग टर्म में सस्टेनेबल नहीं होती हैं। हम एक बार जॉब में एंटर कर जाते हैं, फिर बहुत सारी रिस्ट्रिक्शंस आ जाते हैं कि हम जॉब स्विच करना बहुत मुश्किल होता है। जैसे कि अगर मेरी पर्सनालिटी कुछ है उसी के अकॉर्डिंग मैं जॉब करूं तो जॉब सेटिस्फेक्शन ओवरऑल अच्छा रहता है। जैसे कि अगर मेरी पर्सनालिटी है कि मुझे बाहर घूमना पसंद है या फिर मुझे बहुत ज़्यादा हाई प्रोफाइल पसंद है चीज़ें, तो वो प्राइवेट सेक्टर जाते हैं लोग। और वहाँ पे एक बार जैसे मैं, मेरा खुद का ये मानना था कि मुझे वैसी लाइफस्टाइल चाहिए और मेरी एक्चुअली वो मेरी पर्सनालिटी से मैच नहीं करता था, लेकिन जैसे जब मैंने एंटर किया तो मुझे वो थोड़ा सा ठीक लगने लगा। और दो साल करने के बाद मुझे रियलाइज़ हुआ कि ये मेरी पर्सनालिटी से कम्प्लीटली मैच नहीं कर रहा है और मुझे कुछ और करना चाहिए। तो इसीलिए जॉब सेटिस्फेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप जो भी जॉब ज्वाइन कर रहे हैं उसमें सैलरी भी एक लिमिट तक ही काम आती है, जैसे सैलरी आपकी वन लाख हो, टू लाख हो, जो भी है। और मेनली हमें जॉब सेटिस्फेक्शन पे ही फोकस करना चाहिए और वो आपकी पर्सनालिटी के अकॉर्डिंग होना चाहिए।
Tell us about the journey of your preparation.
ये सर, मैंने 2018 में शुरू कर दिया था जॉब के साथ ही, बट वो मैं उतना टाइम नहीं दे पा रहा था इंजीनियरिंग सर्विस को। और ये एग्ज़ाम्स का जो टफनेस देखें तो इतना इतना है कि आप प्रॉपर एक टाइम फ्रेम में या प्रॉपर स्ट्रेटजी के साथ ही स्टार्ट करें तो बेहतर होता है। तो मैंने प्रीलिम्स क्लियर नहीं कर पाया। उसके बाद मैंने जब सीरियस होके अटेम्प्ट देना शुरू किया तो मैंने 2021 में जैसे मैं इंटरव्यू स्टेज तक पहुंच गया, लेकिन फाइनल सिलेक्शन नहीं ले पाया क्योंकि मेरे मेंस में कम मार्क्स रह गए। और इस बार मैंने फिर से एक बार ट्राई किया और मेंस पे ज़्यादा फोकस किया मैंने रादर देन focusing on interview stage. तो मैंने मेंस में जब मेरा हो गया तो मुझे लगा ऐसा कि मैंने मेंस में अच्छा किया है और इंटरव्यू में अगर और अच्छा कर दिया जाए तो सिलेक्शन हो सकता है। तो मेरा हमेशा से टारगेट सिलेक्शन होना ही था, लेकिन अब रैंक फोर आ गई है तो।
What was your study schedule while preparing for this exam?
Uh, sir मैं एक कंबाइंड मोड में स्टडी कर रहा था। मैं सी सिविल सर्विसेज एग्ज़ाम भी साथ साथ प्रिपरेशन कर रहा था और इंजीनियरिंग सर्विसेज का कर रहा था। मेरे लिए अच्छा इसलिए था क्योंकि इंजीनियरिंग सर्विसेज का शेड्यूल जो होता है, जैसे फेब में एग्ज़ाम होता है उसका, और सिविल सर्विसेज का जो शेड्यूल होता है वो मई में एग्ज़ाम होता है या जून में होता है, तो मुझे प्रॉपर टाइम मिल जाता था प्रिपरेशन के लिए। तो मेरा स्टडी आवर्स, जैसे कि मैं इलेक्ट्रिकल पढ़ता था फोर फाइव आवर्स या थ्री आवर्स, या कभी टाइम नहीं मिला तो मैं नहीं भी पढ़ता था इलेक्ट्रिकल। और जनरल स्टडीज़ मैंने फोकस किया था, जनरल स्टडीज़ में पढ़ता था क्योंकि वो सिविल सर्विसेज में काम आता था और इसमें जो नॉन टेक पोर्शन है प्रीलिम्स में उसमें भी काम आता था। काफ़ी सारे ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जो दोनों में मैच करते हैं, तो उसमें काफ़ी हेल्प मिली मुझे और वो शेड्यूल मैं फॉलो करता रहा एंड तक।
How did you prioritize your subject and how many hours you used to study in a day?
Sir normally मैं जैसे कॉलेज की लाइब्रेरी ही यूज़ करता हूँ, तो जो मेरे फ्रेंड सर्कल हैं सारे लोग लगभग नौ बजे आ जाते हैं। नौ बजे सुबह से हम अपना पढ़ाई शुरू करते हैं और रात में ग्यारह बजे तक हम पढ़ते हैं। बीच में लंच टाइम और जो ब्रेक, छोटे छोटे ब्रेक लेके और उसके बाद डिनर के लिए टाइम अलग से निकालते हुए, तो नॉर्मली टेन टू इलेवन आवर्स हम स्टडी करते थे। उसको फिर डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट्स में डिवाइड करते थे, जैसे कि इलेक्ट्रिकल पढ़ना है तो इलेक्ट्रिकल में भी कौन सा पोर्शन पढ़ना है। जैसे कि हम एक दिन में सारा सब्जेक्ट तो नहीं पढ़ सकते, तो उसमें जैसे टोटल थर्टीन फोर्टीन टॉपिक्स हैं या डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट्स हैं, तो उनमें से जैसे अब सपोज पावर सिस्टम मुझे आज पढ़ना है तो मैं दो दिन तीन दिन डेडिकेटेडली मैं पावर सिस्टम पढ़ूंगा और उसके बाद मैं मशीन या फिर ऐसे। तो हम अगर ब्रॉडली डिवाइड करें तो कुछ सब्जेक्ट्स को, जैसे कि इलेक्ट्रॉनिक्स के सब्जेक्ट्स जितने भी हैं वो हम एक साथ पढ़ सकते हैं, और जैसे पावर सिस्टम या पावर इलेक्ट्रॉनिक्स ये सब सब्जेक्ट एक साथ पढ़ सकते हैं। तो इस तरह से हम डिवाइड करके इसको प्रायोरिटी बना सकते हैं अपनी। और साथ में जो प्रीलिम्स में जो हमारे सब्जेक्ट्स नॉन टेक के, उसको भी साथ साथ अगर पढ़ें एक दो घंटे डेली दे के, तो साथ साथ चलता रहता है हमारी strategy.
How did you find this year paper in comparison of last year paper?
Sir इस साल का अगर प्रीलिम्स में देखें तो प्रीलिम्स में जनरल स्टडीज़ का पेपर काफ़ी टफ लगा मुझे। हालांकि मैं सिविल सर्विसेज की तैयारी भी करता था, स्टिल मुझे जैसे कि एथिक्स के क्वेश्चंस जो थे वो मुझे काफ़ी टफ लगे, क्योंकि उन थिंकर्स के बारे में जो पूछ रखा था उन थिंकर्स का मैंने काफ, काफ़ी का तो नाम ही नहीं सुना था। तो मुझे जनरल स्टडीज़ में थोड़ा सा मुझे टफ लगा, और जनरल स्टडीज़ सबसे पहले ही होता है तो आपका कॉन्फिडेंस भी थोड़ा लो हो जाता है। लेकिन जब मैंने इलेक्ट्रिकल का दिया तो मुझे मेरा मेन फोकस जो था वो बेसिकली एक्यूरेसी पे था, और इलेक्ट्रिकल का पेपर मुझे मॉडरेट ही लगा और ईजियर साइड पे ही था प्रीलिम्स में। और मेंस का देखें तो मेंस का सर लास्ट ईयर से पेपर रिलेटिवली इजी था और इसलिए स्कोर करना थोड़ा सा अच्छा था, और मेंस में जैसे पेपर वन, पेपर टू दोनों में मुझे या फिर ऐसा कहूँ कि प्रिपरेशन थोड़ी सी अच्छी थी इस बार और इसलिए मुझे पेपर मॉडरेटली ईजियर साइड में ही लगा।
What was your strategy for ESE prelims and ESE mains?
Sir, engineering services में जैसे प्रीलिम्स की स्ट्रेटजी कम्प्लीटली डिफरेंट है मेंस से। जैसे कि प्रीलिम्स में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस जो होते हैं उनको सॉल्व करने का उसके लिए हमें प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है। बहुत सारी क्वेश्चंस हमें करने होते हैं, उसमें हम जैसे टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर रहे हैं तो टेस्ट सीरीज़ का करने का जैसे मेरा जो स्ट्रेटजी था अर्लियर अटैम्प्ट से इस बार थोड़ा डिफरेंट था। और इस बार मैंने क्या फॉलो किया था, मैंने एक्चुअली सब्जेक्ट्स को देखा मैंने कि मेरे पास टोटल फोर्टीन सब्जेक्ट्स हैं। उन फोर्टीन सब्जेक्ट्स को मैं अगर मैं सेवन या एट आउट ऑफ फोर्टीन में एक्सेल कर लूँ, जिसमें से मेरे बहुत कम क्वेश्चन गलत जाएं या मैं मैक्सिमाइज कर लूँ इनमें स्कोर, और बाकियों में मैं अबव एवरेज रहते हुए भी अगर मैं करूँ तो अच्छा रहेगा। और सिमिलरली मैंने जैसे फॉर एग्जांपल मैंने मशीन को एक्सेल कर लिया, मशीन्स पावर सिस्टम को मैंने एक्सेल कर लिया, पावर इलेक्ट्रॉनिक्स मुझे उतना नहीं समझ में आता था या मुझे टफ लगता था, तो मैंने उसमें अबव एवरेज रहने का प्रयास किया। मेरे नेटवर्क के मैंने काफ़ी क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर लिए तो वो मुझे इजी लगा, और मैंने जैसे मेजरमेंट्स के क्वेश्चंस कर लिए। तो मैंने जो टेस्ट दिया वो मेरा शेड्यूल कुछ इस टाइप का था कि जैसे मैंने सारे सब्जेक्ट्स के टेस्ट दे दिए सबसे पहले, उसके बाद मैंने रिले टाइप का मैंने प्रैक्टिस किया कि three subjects at a time लेके उनका थ्री सब्जेक्ट्स का मैं रिवीजन करता था वन वीक। वन वीक में रिवीजन करने के बाद एक टेस्ट देता था फुल टेस्ट, और फिर नेक्स्ट वीक में भी थ्री सब्जेक्ट्स को ही चूज़ करता था, मैं सारा रिवाइज एक साथ नहीं करता था। और ऐसे थ्री थ्री सब्जेक्ट्स करके मेरा फोर फाइव वीक्स में मेरा सारा प्रिपरेशन हो गया था प्रीलिम्स का। सिमिलरली अगर मैं पेपर वन की बात करूँ जी एस वन में, तो उसमें मेरा मेन फोकस था जैसे environment, ethics, current affair, ICT और मैथ्स और एप्टीट्यूड, उसमें तो कॉमन ही है, और मटेरियल साइंस। इसमें डिज़ाइन उतना मुझे समझ में नहीं आता था, तो डिज़ाइन का मैंने एक एवरेज लेवल की ही तैयारी की थी। प्रोजेक्ट मैनेजमेंट में मैंने उसके क्वेश्चंस भी लगाए थे, प्रैक्टिस किया था प्रोजेक्ट मैनेजमेंट का भी, और एक स्टैंडर्ड क्वालिटी है उसका भी मैंने प्रैक्टिस कर लिया था। लेकिन जो अर्लियर सब्जेक्ट्स जो मैंने बताया उसमें अर्लियर सब्जेक्ट्स में मैंने काफ़ी प्रैक्टिस की थी, बट बाद के जो तीन सब्जेक्ट हैं उसमें मैंने अबव एवरेज रहने का प्रयास किया था।
How many questions you attempted?
सर, लास्ट ईयर के जो प्रीलिम्स था उसमें मेरा कैलकुलेटेड मार्क्स 268 के आसपास था, और उसमें दोनों सब्जेक्ट्स मिला के। जैसे कि मेरा स्कोर पेपर वन में लास्ट ईयर वन नाइन्टी के आसपास था पेपर टू में, और पेपर वन में 80 टू 85 स्कोर ही रह गया था। और इस साल जब मैंने कोशिश किया, मैंने इस साल नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो पेपर टू में अटेम्प्ट किया प्रीलिम्स में वो 108 थे। आउट ऑफ 108 14 अभी तो आंसर की नहीं आई है, लेकिन डिफरेंट कोचिंग से मिलाने के बाद वन ज़ीरो आउट ऑफ 108, 12 या 13 क्वेश्चन ही गलत गए थे।
और सिमिलरली पेपर वन में भी 80 के आसपास ही स्कोर आ रहे थे। तो मेरा टोटल स्कोर 260 के आसपास ही था और लास्ट ईयर भी 270 के आसपास ही था। तो प्रीलिम्स में मैं उतना अच्छा नहीं कर पाया था, बट मेंस में मैंने इस बार काफ़ी अच्छी प्रैक्टिस की थी, क्योंकि लास्ट ईयर मेरा मेंस की वजह से ही नहीं हो पाया था। तो मेंस में जैसे पेपर वन में आउट ऑफ 300 में अप्रॉक्सीमेटली 240 या 250 का मार्क्स का क्वेश्चन अटेम्प्ट किया था अच्छे से, और बाकी जो मार्क्स के क्वेश्चंस थे उनको मैंने जस्ट एक लिख दिया था, बहुत अच्छे से अटेम्प्ट नहीं कर पाया था। और सिमिलरली पेपर टू में भी ऐसे ही मैंने फॉलो किया था, तो 260 क्वेश्चंस का अटेम्प्ट किया था और रेस्ट जो 40 क्वेश्चंस हैं, 40 मार्क्स के क्वेश्चंस, उसको मैंने जस्ट एक प्रॉपर फॉर्मेट में लिख दिया था।
Tell us about your experience in UPSC interview hall.
मेरा पैनल सर सत्यवती मैम का था और जब मैंने एंटर किया तो उस टाइम मैम ने डैफ रीड करना शुरू किया और मेरा क्वेश्चन मेनली टेक्निकल पार्ट से था, डैफ से नहीं था। और मैम का जैसे फर्स्ट क्वेश्चन तो यही था मैम का कि आप क्यों ज्वाइन करना चाहते हो और अगर आप ज्वाइन करोगे भी तो आप क्या-क्या इंप्रूवमेंट्स लाना चाह रहे हो। जैसे पावर सेक्टर में मैंने बताया कि मैम मैं पावर सेक्टर में काम करना चाहता हूँ, तो उस पर जो भी क्वेश्चंस थे उससे जो सप्लीमेंट्री क्वेश्चन थे मैम के वो रिलेटिवली पावर सेक्टर पे ही गए। और इंटरव्यू देने के बाद मुझे ये रियलाइज़ हुआ कि जो क्वेश्चंस जो भी पूछे जाते हैं वो डिपेंड करता है कि आपने पहले आंसर्स कैसे कैसे दिए हैं, जो टर्मिनोलॉजीज आपने यूज़ की हैं, जो टर्म्स यूज़ किए हैं, उसी के ऊपर क्वेश्चन जाता है। जैसे कि मैंने बताया कि मैम जैसे मैंने डिस्कॉम का नाम लिया तो मैम ने डिस्कॉम सेक्टर पे भी क्वेश्चंस पूछे और जो बाकी मेंबर्स थे उन्होंने भी डिस्कॉम सेक्टर पे पूछे। जैसे मैं भारती एयरटेल में काम किया था तो मेरा 5G से क्वेश्चन एक्सपेक्टेड भी था और 5G से क्वेश्चंस पूछे कि 5G कैसे काम करता है। इवन मैम ने एक क्वेश्चन बैटरी पे ही पूछ लिया कि मेरे फ़ोन में जो बैटरी यूज़ होती है वो 5G कैसे इम्पैक्ट करेगा। और फिर जो बाकी मेंबर्स थे उन्होंने पूछा कि बैटरी कैसे काम करती है या फिर बैटरी का चार्जिंग और स्टोरेज। तो बेसिकली जो मेरा जो भी सप्लीमेंट्री क्वेश्चंस थे वो मेरे आंसर से ही मैच कर रहे थे।
How did you come to know about IES Master?
Uh, sir मैंने एक्चुअली सेल्फ स्टडी किया था तो मुझे किसी भी कोचिंग के बारे में उतना पता नहीं था। तो मैं जिसके बारे में भी सोचता था कि ठीक है ये कोचिंग है अभी अवेलेबल है तो मैं वहाँ पे चला जाता था। तो मैं फ्रेंड सर्कल से ही मुझे पता चला IES Master का, और मैंने इंटरव्यू गाइडेंस के लिए यहाँ पे जब आया फर्स्ट टाइम, लास्ट ईयर भी आया था मैं और इस बार भी आया, तो वहाँ से पर्सनालिटी डेवलपमेंट के लिए आया था, तो वहाँ से पता चला था।
How did IES Master Interview Guidance Program help you?
Actually जब मैं फर्स्ट टाइम आया था तो उतना प्रिपेयर्ड नहीं था, तो इंटरव्यू बहुत ही नॉर्मल गया था। और उसके बाद इंटरव्यू के बाद जो पोस्ट इंटरव्यू डिस्कशन था यहाँ पे, वो काफ़ी सजेशंस मिले, क्वेश्चंस की एक, एक तरह से लिस्ट मिल गई मुझे।
जिससे कि मेरा जो प्रिपरेशन था वो बेटर हुआ। और उसके बाद जब मैंने सेकंड इंटरव्यू यहाँ पे दिया, सेकंड मॉक इंटरव्यू, तो वहाँ पे काफ़ी हेल्प मिली और वो एक्सपीरियंस मेरा काफ़ी अच्छा रहा।
Nowadays, both learning modes online and offline are available. Which mode would you recommend?
Sir, मैं ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों, मैंने ऑफलाइन कोचिंग्स बहुत कम अटेंड की हैं और मैं ऑनलाइन के लिए ज़्यादा ही ऑनलाइन कोचिंग अटेम्प्ट किया है। जो, जो भी अटेम्प्ट मैंने अटेंड किया है वो ऑनलाइन फॉर्मेट में ही था। और मेरे फ्रेंड्स जो भी अटेंड किए हैं उनका यही रिव्यू था कि ऑनलाइन में बच्चों को उतने अच्छे से समझ में नहीं आता, हम एक्चुअली उतने अच्छे से इंटरेक्ट नहीं कर पाते, तो ऑनलाइन में वो बहुत डिफ़िकल्टीज़ होती हैं। तो मैं प्रीफर ऑफलाइन ही करता हूँ और मेरे फ्रेंड्स भी ऑफलाइन ही प्रीफर करते हैं सर।
Tell us about your family.
Sir, मैं एक ग्रामीण इलाके से आता हूँ। मेरे पापा एग्रीकल्चर या उससे रिलेटेड बिजनेस करते हैं और मम्मी हाउसवाइफ हैं और मेरे फैमिली मेम्बर्स बाकी भी एग्रीकल्चर या उससे रिलेटेड बिजनेस करते हैं। और वहाँ से मैंने स्कूलिंग करके और फिर यहाँ पे आया था।
Tell us about your schooling.
Sir, schooling में एक्चुअली जहाँ से मैंने पढ़ाई की थी वो मैं हिंदी मीडियम से था शुरू से ही, और मैं ट्वेल्थ क्लास तक हिंदी मीडियम तक पढ़ाई की। इवन आईआईटी का जो एंट्रेंस एग्ज़ाम था वो भी मैंने हिंदी मीडियम में दिया था। और उसके बाद स्कूलिंग के बाद जब मैं फर्स्ट टाइम कॉलेज में एंटर हुआ तो मुझे थोड़ी सी डिफ़िकल्टी फेस हुई, मीडियम जो चेंज हो रहा था मेरा, और उसके बाद धीरे धीरे मैंने कवर अप किया और फिर ग्रेजुएशन कंप्लीट की।
Tell us about your college life.
Sir, IIT में उतना स्ट्रेसफुल तो नहीं होता है लाइफ। यहाँ पे हमें जब एंटर करते हैं तो हमें बहुत सारी वाइड अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं। जैसे कि मैं स्कूल टाइम में उतना स्पोर्ट्स को उतना प्रेफर, प्रेफर नहीं करता था या मैं स्पोर्ट्स की तरफ उतना ध्यान नहीं देता था, और यहाँ से डे वन पे ही आपको कल्चरल एक्टिविटीज़, स्पोर्ट एक्टिविटीज़ ये सब बताई जाती हैं। इसमें इन्वॉल्वमेंट आप करते हैं, आप डिफरेंट डिफरेंट टाइप के अपॉर्चुनिटीज़ जैसे कि गेम खेल सकते हैं, उसमें गेम में भी बहुत सारी वैरायटीज़ हैं। आप टीटी, टेबल टेनिस या फिर वॉलीबॉल, फुटबॉल, बास्केटबॉल, जो आप चाहें वहाँ पे कर सकते हैं। और ये जो अपॉर्चुनिटीज़ मुझे कॉलेज में नहीं, स्कूल में नहीं मिली थी, तो कॉलेज में ये सारी अपॉर्चुनिटीज़ मिली। इवन बहुत सारे क्लब्स हैं, डांस क्लब, या फिर जैसे मैं शुरू शुरू में मैंने स्ट्रीट प्ले में प्रैक्टिस किया, स्ट्रीट प्ले को भी देखा कि किस तरह से लोग करते हैं, ये सारी अपॉर्चुनिटीज़ मिली। तो ओवरऑल एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा था और मेरा फ्रेंड सर्कल भी काफ़ी, उन्होंने काफ़ी सपोर्ट किया और काफ़ी अच्छा था।
What are your future plans?
Uh, sir, अभी तो इंजीनियरिंग सर्विसेज का ही है, आगे का मैंने अभी ज़्यादा सोचा नहीं है। और ज़्यादा अभी जहाँ तक मैं अभी सोच पाया हूँ कि मैं वापस से एक बार सिविल सर्विसेज का एक अटेम्प्ट लास्ट देना चाहूँगा, और सिविल सर्विसेज के बाद जो भी उसका रिजल्ट आता है उसको मैं उसी के अकॉर्डिंग अपने चॉइस बनाऊँगा।
When you are already selected as Grade A officer, then why you are aspiring for civil services?
सर, जब मैंने पढ़ाई अपनी शुरू की थी, जब मैं फोर्थ फिफ्थ क्लास या सिक्स क्लास में था, तो मेरे दिमाग में बस एक ही चीज़ आती थी। जैसे कि मैं यूपी से आता हूँ और यूपी और बिहार में सभी जानते हैं कि मेन ड्रीम एक ही होता है वहाँ पे, भले ही आप कहीं भी जाएं, किसी भी कॉलेज में ग्रेजुएशन कर लें, लेकिन लास्ट ड्रीम यही होता है। तो मैं उनका सुनते आया था, लेकिन जब यहाँ पे कॉलेज में बहुत सारी अपॉर्चुनिटी देखी तो थोड़ा सा दिमाग चेंज हुआ। फिर मैंने प्राइवेट सेक्टर में गया, वहाँ पे भी जब गया तो वहाँ पे भी थोड़ा सा माइंड चेंज हुआ, मुझे अपॉर्चुनिटीज़ दिखी, तो मैं अभी इंजीनियरिंग सर्विस में आ गया हूँ। और मैं बस अभी इंजीनियरिंग सर्विस से मैं खुश हूँ और उसके बाद मैं एक लास्ट अटेम्प्ट देना चाहूँगा, अगर वो हो जाता है, जो भी रिजल्ट आता है मैं उससे सेटिस्फाइड हूँ।
You have been an excellent student here at IES Master. We thank you so much for giving us time and for sharing your experience. God bless you.